कि हम लोग हमारे कल के लिए बात करना चाहते हैं हम इस कल के बारे में आप सबसे पूछेंगे कि आपको लगता है कि हम लोग हें किखलाना चाहते हैं कम आपको लेक हैं करें सी पारिट पर प्रदू आपके लियुक्ट की ऐस के साथ लड़ना चाहिए इसके हिसाब से हम लोगों को उन लाखों लोगों की तरह लड़ना चाहिए जो हजारों के देशों में जाके लड़ रहे हैं अपने मुक्ति के लिए आज मैं आप सबसे कहती हूं कि आपको लगता है कि यह ग्लेशेस दो तिन दिनों पर पिगलना बंद हो इसलिए मैं आप सबसे करती हूं कि हम लोग एक साथ आकर इसको रोके हम लोग ने आज यह रहाली इसलिए निकाली है ताकि हम लोग आप सबको जागरत कर सके इस वश्य पर कि हम लोगों को क्लाइमेट कितना बड़ा यह होना चाहिए चेंज होना चाहिए आप देख सकते ह कि दिल्ली में आज कल बहुत जादा प्रोड्यूशन के कारण लोग सही तरीखी सा हवा भी नहीं ले सकते बलकि आज कल हम लोग दिल्ली के अंदर देखेंगे तो लोग है ईवन ऑक्सिजन को बेचने शुरू कर दिये हैं हमें आज सुबह में न्यूस में पढ़ा कि हैना क कि बंद ती सो रुपए के लिए 15 में टॉक्सिजन दे रहे हैं कि आपको लगता है इस हवा के लिए भी हमें पैसे भरने की जुरूद भी पड़ेगी में को हम लोग इस हवा के लिए अपन योगदान देने के लिए तैयार हो जाएंगे इसलिए हम लोग ने आज कर आली का आपको लेग्यके लूच्ट पूग्तारा फेली प्लुक्ट वाँ वरूजन जोस्पराफ ऑपको लिए थ आपको लिए लूटिएगा उन से लिए ब irr tissuाइंव जख चूलाच की लोगता है यगि ठाप को लिए विए टाया मेंद आ टाइए पेल You say you hear us and that you understand the urgency, but no matter how sad and angry I am. I do not want to believe that, because if you really understood the situation and still kept on failing to act, then you would be able, and that I refuse to believe. The popular idea of cutting our emissions in half or ten years only gives us a 15% chance of staying below 1.5 degrees and the risk of setting up irreversible chain reactions beyond human control. 50% may be acceptable to you, but those numbers do not include tipping points, most feedback loops, additional warming hidden by toxic air pollution. You are failing us, and the young generation are starting to understand your betrayal. The eyes of all future generations are upon you, and if you choose to fail us, I say we will never forgive you. We will not let you get away with this. Right here, right now, is where we draw the line. The world is waking up, and change is coming, whether you like it or not. Thank you. Scholars English School, Adeen Larev. My name is Adeen Larev. I am from Scholars English Girls High School, Beer Bypass, and myself, Sayada Fatima. Hi, this is Anchor MC Madhuri Sanchi, और देखते रहिए और अरंगाबाथ अपडेट्स, and subscribe, जरूर कीजएगा हमारा चैनल और अरंगाबाथ अपडेट्स. Thank you so much.